जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अगस्त में जब Laal Singh Chaddha रिलीज़ हुई थी, उसके रिलीज़ होने के बल्कि पहले से ही इस मूवी का काफ़ी ज़्यादा विरोध किया गया था। विरोध किए जाने के पीछे की वजह उसके ऑब्वियस सी बात है, पहले विरोध हो रहा था तो मूवी को लेकर तो कुछ विरोध था नहीं। विरोध था amir khan के जो पिछले कुछ बयान थे जो कि उस समय काफ़ी वायरल हो गए थे और लोगों ने खोद खोद के उनकी बातें निकाली थी, जिसके कारण पब्लिक ने डिमांड करी थी कि भैया इस मूवी का Boycott किया जाएगा। लेकिन उसके बाद ग्यारह अगस्त को मूवी रिलीज़ हुई। मूवी रिलीज़ होने के बाद जिस तरीके से मूवी के कंटेंट को लेकर चर्चा होना शुरू हुई कि उसमें किस तरीके से भारतीय सेना को दिखाया गया है, किस संदर्भ में वहाँ पर जो भी घटनाक्रम हुए थे उसको दिखाया गया है, उन सभी चीज़ों को लेकर भी आलोचनाएं हुई और सीधे तौर पर ये चीज़ मानी गई कि फॉरेस्ट गंप का रीमेक ये मूवी भारत के लिए जो अडेप्टेशन हुई है उसमें कहीं से कहीं भी मतलब कोरिलेशन करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात में हो रहा है। क्यों? क्योंकि अगर हम बात करें तो भारतीय सेना में कभी भी लो आईक्यू वाले पर्सन को तो रिक्रूट किया ही नहीं जाता, जो कि इसमें साफ तौर पर दिखाया गया था। हालांकि जैसे ही ये मूवी ओटीटी पर रिलीज़ हुई, हालांकि बहुत दबी जुबान में मूवी रिलीज़ हुई थी, बिल्कुल भी हल्ला नहीं हुआ था, लेकिन जैसे ही मूवी ओटीटी पर रिलीज़ हुई उसके बाद एक नया तरह का पीआर ने काम करना शुरू कर दिया, जिसमें कि ये बात बोली गई कि भैया लोगों को तो मूवी बहुत अच्छी लग रही है और ओटीटी पर ऐसा है और वैसा है। लेकिन उसके बाद भी कई लोगों ने यही कहा था कि नहीं यार ये तो मूवी घर पे भी देखने लायक नहीं है, क्योंकि लिटरली लोग उस मूवी से कनेक्ट कर ही नहीं पा रहे थे। अब ऐसे में एक और एक्टर ने यहाँ पर amir khan के सपोर्ट में खड़े होने का दावा किया है और कहा है कि भाई लोगों ने बहुत बड़ी गलती कर दी है इस मूवी को Boycott करके। amir khan की Film Laal Singh Chaddha जब इस साल अगस्त में थिएटर्स में रिलीज हुई तो वो बुरी तरह पिट गई, ये अपना औसत तक नहीं निकाल पाई। लेकिन जब इसी Film को कुछ समय पहले ओटीटी पर रिलीज किया गया तो इसको काफ़ी तारीफें मिली। जिन लोगों ने इस Film का Boycott किया था वही बाद में इसे ओटीटी पर देखने के बाद इस बात के लिए माफ़ी मांगने लगे कि वो इसे देखने थिएटर्स में नहीं गए और बेफिजूल में Boycott कर दिया। मतलब ऐसे लोगों को कई लोगों ने ये कहा कि सिर्फ और सिर्फ पीआर स्टंट है और कुछ भी नहीं। ऐसे लोगों में अब एक्टर Manav Vij ने भी गुस्सा निकाला है। Manav Vij ने कहा कि जो भी लोग ओटीटी पर Laal Singh Chaddha को देखने के बाद उनसे या उनके मेकर से माफ़ी मांग रहे हैं वो amir khan को पाँच सौ पाँच सौ रुपये ट्रांसफर कर दें। Manav Vij का कहना है कि लोगों की बेवकूफ़ी के कारण Laal Singh Chaddha जैसी अच्छी Film पिट गई और आमिर को बहुत नुकसान उठाना पड़ा। Laal Singh Chaddha उन्नीस सौ चौरानवे में आई टॉम हैंक्स की Film फॉरेस्ट गंप का ऑफिशियल रीमेक थी, जो सिर्फ मुश्किल से अंठावन करोड़ रुपए कमा पाई। Film का ट्रेलर रिलीज होने के बाद से ही लोगों ने सोशल मीडिया पर Boycott करना शुरू कर दिया था। यही नहीं, amir khan के उस पुराने इंटरव्यू को भी वायरल करके एक्टर की आलोचना शुरू कर दी थी, जिसमें उन्होंने देश में असहिष्णुता की बात करी थी। इस वजह से Laal Singh Chaddha को थिएटर्स में लोग देखने नहीं पहुंचे और बॉक्स ऑफिस पर इसे ठंडा रिस्पॉन्स मिला। लेकिन जब Laal Singh Chaddha नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई तो लोगों के साथ साथ और मेकर्स के साथ साथ कई सारे लोगों ने ये बात बोली कि नहीं भाई मूवी चलो ठीक ठाक है। Manav Vij कहा, जिन्होंने कि Laal Singh Chaddha में एक पाकिस्तानी सैनिक का किरदार निभाया है, उनसे भी लोगों ने सोशल मीडिया पर Film को लेकर Boycott करने को लेकर बातें कही। पर Manav Vij का कहना है कि लोगों को माफी मांगने के बजाय amir khan के प्रोडक्शन हाउस को पैसे भेजने चाहिए ताकि Boycott के कारण जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई हो सके।
मिड डे से बातचीत में Manav Vij ने Laal Singh Chaddha को लेकर कहा कि कई लोगों ने ट्विटर पर मुझसे भी माफ़ी मांगी और कहा कि बॉयकॉट ट्रेंड के बाद उन्होंने Laal Singh Chaddha को सिनेमाघरों में नहीं देखा था, लेकिन जब उन्होंने इसे नेटफ्लिक्स पर देखा तो ये उन्हें बहुत अच्छी लगी। लोगों को amir khan प्रोडक्शन के खाते में पाँच सौ पाँच सौ रुपये डालने चाहिए। Manav Vij ने कहा कि लोगों की बेवकूफ़ी के कारण amir khan का प्रोडक्शन हाउस घाटे में है। Laal Singh Chaddha को इस साल अक्टूबर में नेटफ्लिक्स पर स्ट्रीम किया गया था। Film ने ओटीटी पर मतलब काफ़ी लोगों को रिझाया। Laal Singh Chaddha देश में नेटफ्लिक्स पर इस समय नंबर वन पर भी रही। वहीं ये नेटफ्लिक्स पर ग्लोबल लेवल की अगर बात करें तो नंबर टू नॉन इंग्लिश मूवी बन गई। नेटफ्लिक्स पर स्ट्रीमिंग शुरू होने के बाद इसे करीब पाँच मिलियन घंटों से भी ज़्यादा की व्यूअरशिप मिली थी। Film में kareena kapoor khan और नागा चैतन्य भी नजर आए थे। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि लोग आज की डेट में ओटीटी पर सभी चीज़ देखना पसंद करते हैं। क्या होता है कि ओटीटी पर या हम नेटफ्लिक्स की अगर बात करें तो दो सौ से तीन सौ रुपये का इसका महीने का सब्सक्रिप्शन रहता है। तो आप बारह मतलब दो सौ तीन सौ के हिसाब से अगर अपन बात करें तो ढाई तीन हज़ार रुपये में साल को आपको नेटफ्लिक्स मिल जाता है। लेकिन यदि आप अपने सपरिवार एक मूवी को देखने थिएटर जा रहे हो तो कहीं ना कहीं आपका डेढ़ से दो हज़ार रुपये फूक जाते हैं। तो ऐसे में आज की डेट में पब्लिक ने अब ये मन बना लिया है कि वो कैसे भी करके कुछ भी करके आज की डेट में घर पे मूवी देखना ज़्यादा पसंद करते हैं। और इसीलिए आज की डेट में मूवी का जो इतना फुटफॉल कम हुआ है लोगों का थिएटर में जाने का, वो भी हुआ है। अच्छा, दूसरी बात ये भी है, यहाँ पे लोग कह रहे हैं कि बॉयकॉट के कारण Laal Singh Chaddha फ्लॉप हुई। देखिए, बॉयकॉट तो ऐसा है कि भाई ब्रह्मास्त्र का भी हुआ था, हालांकि वो मूवी हिट हुई फ्लॉप हुई पता नहीं चला, लेकिन फिर भी उसको काफ़ी लोग देखने के लिए गए थे। तो ऐसे में अगर मूवी का कंटेंट वाकई में अच्छा है तो लोग उसको देखने जाते हैं। बॉयकॉट तभी काम करता है जब मूवी का कंटेंट भी उसको सपोर्ट ना करे। तो आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि कॉन्ट्राडिक्शन वाली बात क्या है। बाकी आप लोगों को क्या कहना है मुझे comment करके जरूर बताएं। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।